दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं Manchester original versus London Spirit के बीच होने वाले हंड्रेड मैच मैच के बारे में। हर एक प्लेयर का सारा कुछ information one by one share करने वाला हूँ, कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आएगा, कौन कितने ओवर बॉलिंग करके देने वाला है, इस मैच में ड्रीम इलेवन की टीम आपको कैसे बनाना है, चाहे वो आप स्मॉल लीग में पैसे लगा रहे हो या फिर जीएल में पैसे लगा रहे हो, सारे चीज़ों को पर वन बाय वन बात करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ से पिच रिपोर्ट को देखूँ, ये जो मैच होने वाला है ये आपको मैनचेस्टर के एमिरेट्स ओल्ड ट्रैफर्ड के स्टेडियम पर होने वाला है। यहाँ पे बल्लेबाज काफ़ी अच्छे रन बनाते हुए आपको नजर आएंगे, यानी कि काफ़ी ज़्यादा हाई स्कोरिंग गेम होने के पूरे पूरे चांस रहने वाले हैं। स्पिनर के लिए यहाँ पे कोई भी मदद नहीं है, पूरी तरीके से पेसर्स यहाँ पे अच्छी बॉल करते हुए आपको नजर आने वाले हैं। एवरेज स्कोर यहाँ का आपको 140 रन के करीब का देखने को मिला हुआ है, यानी कि 100 बॉल पे 140 रन तो कहीं ना कहीं अच्छे खासे रन बन रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इससे भी ज़्यादा रन आसानी से यहाँ पे बनाए जा सकते हैं। मैनचेस्टर की टीम ने इस सीजन का अपना जो पहला मैच खेला वो हार करके आ रही है। सेम वही लंदन का भी ये पहला मैच अपना हार करके आ रही है। अगर मैं आमने सामने के मैचेस को देखूं, तीन मैचेस हुए, एक मैच मैनचेस्टर की टीम ने विन किया हुआ, दो मैच ऐसे गए हुआ जहां पे लंदन की टीम मैच विन किया हुआ है। जिस तरीके से ये नजर आ रही है, इस तरीके से मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं लंदन स्पिरिट के प्लेयर्स को आपको ज़्यादा फोकस करने की कोशिश करना चाहिए। अगर मैं लंदन स्पिरिट के पॉसिबल प्लेइंग इलेवन को देखें तो जिनमें बल्लेबाजी में दी लॉरेंस ओपनर आएगा जो कि लीडरशिप कर रहा है, उसके साथ ए रॉसिंगटन आएगा, विकेट कीपिंग करेगा, तीसरे पे एम पीपर आएगा, नंबर फोर पे मैथ्यू वेद आएगा, नंबर फाइव पे दार्ल मिचेल आएगा, रवि भोपारा आएगा और इसी तरीके से सो ऑन। अगर मैं इनके मेनली बॉलर्स की बात करूं जिनमें आपको दाल यहाँ से डैनियल वॉवेल हो गया, नाथन एलिस हो गया, लियाम डॉसन हो गया, जॉर्डन थॉमसन हो गया और उसके अलावा एम क्रिस्ले हो गया, ये पांच इनके मेन बॉलर्स है। लेकिन आपने देखा हुआ पहले मैच में एक एक ओवर पर रवि बोपारा और दाल मिचेल को भी दिए गए हैं। ये हंड्रेड मैच के मैच है, यहाँ पे एक ओवर का मतलब पांच बॉल मान सकते हो, दोनों को एक एक ओवर यानी कि पांच पांच बॉल बॉलिंग करने का मौका दिया गया है। अगर मैं इनकी टीम के मेन प्लेयर्स की बात करूं, मुझे लगता है लॉरेंस बल्लेबाजी में ओपनर आ रहा है और लीडरशिप भी कर रहा है, इसको लेकर के चल लेना। अगर लंदन की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है, आपको लग रहा है कि लंदन की टीम मैच विन कर सकती है, तो वहां पे रॉसिंगटन अपना बड़ा हाथ दिखाएगा। रॉसिंगटन एक ऐसा प्लेयर है जो कि सिक्सर किंग है, लंबे लंबे आपको छक्के मारने के लिए जाना जाता है और एक ऐसा प्लेयर है जो कि सिर्फ और सिर्फ छक्के ही मारे मारता है। तो एक चीज़ को आपको ध्यान देना, चलेगा तो लंबा चलेगा और नहीं चलेगा तो बहुत बुरा फ्लॉप होगा। ये चीज़ को आपको फोकस करना है। अगर लंदन की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो रॉसिंगटन जरूरी प्लेयर रहेगा, लेकिन अगर लंदन की टीम चेसिंग कर रही है, आपको लग रहा है कि लंदन की टीम ये मैच हारने वाली है, तो रॉसिंगटन उतना अच्छा प्लेयर नहीं रहेगा, क्योंकि ये फ्लॉप होगा तभी लंदन की टीम मैच हारने वाली है। तो ज़रूरी प्लेयर में मैं आपको कहूँगा लॉरेंस और रॉसिंगटन को लेकर के चल लेना। यहाँ से बॉलिंग ऑप्शन है जॉर्डन थॉम्पसन को लेकर के चल लेना। उसके अलावा अगर आपका मन है आप नाथन एलिस को लेकर के चल लेना। ये जो चार प्लेयर है ना, ये चारों आपके लिए एक जरूरी प्लेयर रहेंगे। अब आपको सोचना यह है कि आपको लियाम डॉसन और वॉवेल ये दोनों में से किसी एक बॉलर को लेकर के चलना है मैथ्यू वेद और यहाँ से मैथ्यू वेद और दाल मिचल, ये दोनों में से किसी एक बल्लेबाज को लेकर के चलना है। इस तरीके से आपको लंदन के छह प्लेयर्स को लेकर के चलना, आप इजीली मिनी जीएल और मेगा जीएल की टीम में अच्छे खासे पैसे कमा पाओगे। अगर मैं लंदन के बॉलर्स की बात करूँ, शुरू के ओवर्स में आपको बॉलिंग करके दिया हुआ डैनियल वॉवल ने पहला ओवर किया हुआ है और तीसरा ओवर बॉलिंग कर रखा है और पांचवा ओवर बॉलिंग कर रखा है, यानी कि शुरू के ओवर्स में बॉलिंग किया हुआ है, पांचवा और छठा दोनों ओवर एक ही साथ कर लिया, इक्कीस से तीसवीं बॉल सारा बॉल इसी ने किया। देखो पहला पहली पांच बॉल वॉवेल ने किया, फिर 11 से 15 बॉल वॉवेल ने किया, फिर 21 से 30, यहाँ पे एक ही बार में दो ओवर यानी कि 10 बॉल फेंके जा सकते हैं। ये चीज़ आपको मालूम होगा अगर आप हंड्रेड मैच के मैचेस कवर कर रहे होगे। तो शुरू में ही इसके चारों ओवर खत्म हो गए वॉवेल के, और इसके साथ शुरू के ओवर्स में बॉलिंग किया जॉर्डन थॉम्पसन ने, जिसने दूसरा ओवर और चौथा ओवर बॉलिंग किया। और यानी कि शुरू के ओवर्स में वॉवेल और थॉम्पसन आपको बॉलिंग करते हुए ओपन अटैक नजर आएंगे शुरू के ओवर्स में। आखिरी के ओवर्स में आपको नजर आने वाला है जिसका नाम यहाँ से जॉर्डन थॉम्पसन और नाथन एलिस। नाथन एलिस ने देख सकते हो आखिरी के ओवर्स में बॉलिंग कर रखा है, जो कि बीसवां ओवर था और जो कि अठारहवां ओवर बॉलिंग था, यानी कि आखिरी के दो ओवर नाथन एलिस ने किया हुआ है। इसके साथ आखिरी के ओवर्स में आपको बॉलिंग करते हुए नजर आया जॉर्डन थॉम्पसन ने, जिसने उन्नीसवां ओवर बॉलिंग कर रखा है। यानी कि शुरू के ओवर्स में दी वॉवेल और जॉर्डन थॉम्पसन आपको बॉलिंग करेंगे, आखिरी के ओवर्स में आपको नाथन एलिस और जॉर्डन थॉम्पसन आपको आखिरी के ओवर्स में बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। बीच के ओवर्स में आपको दाल मिचल ने एक ओवर कर दिया, रवि भोपारा ने एक ओवर कर दिया, एम क्रिस्ले ने दो ओवर बॉलिंग कर दिया और लियाम डॉसन ने भी बीच के ओवर्स में ही बॉलिंग कर रखा है। तो अभी के लिए मैं आपको फिलहाल के लिए कहूँगा कि आपको ये तीनों बॉलर्स को पूरा फोकस करना होगा। ये तीनों बॉलर इस टीम के सबसे मेन बॉलर्स में से एक है। अगर मैं मैनचेस्टर की टीम की बात करूँ, फिलिप सॉल्ट तो ओपनर आएगा जोस बटलर के साथ। जिस तरीके की टीम नजर आ रही है ना, साफ ये नजर आ रहा है कि अगर बल्लेबाजी देखा जाए मैनचेस्टर की टीम इस सीजन की सबसे स्ट्रॉन्ग टीमों से में से भी एक बन सकती है। जिस तरीके के इनके पास जोस बटलर और फिलिप सॉल्ट, ये दोनों ओपनर्स को ही देख करके मुझे मैनचेस्टर की टीम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है। मैंने बाकी किसी प्लेयर को बिना देखे ही ये चीज़ बोल सकता हूँ, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं थोड़ी सी कमज़ोर है क्योंकि बॉलिंग इनकी इतनी अच्छी नहीं है। और इसी तरीके से सो ऑन बल्लेबाजी क्रम रहेगा। इनके मेन बॉलर्स में जे तंग हो गया, जोशुआ लिटिल हो गया, टी हार्टली हो गया, यू मीर हो गया, ये चार इनके मेन बॉलर्स है। पांचवें बॉलिंग ऑप्शन है जे ओवरटन और पी वॉल्टर, ये दोनों मिला करके आपको पांचवा बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिलेगा। हो सकता है कि एशटन टर्नर भी एक ओवर से लेकर के दो ओवर के बीच बॉल करके दे, बाकी मुझे नहीं लगता एक ओवर से ज्यादा इसको मिलना चाहिए। यू मीर जो कि पाकिस्तानी बॉलर है, जोशुआ लिटिल जो कि आयरलैंड का बॉलर है, तो ये दोनों बॉलर्स को आपको ध्यान देना है। ये दोनों बॉलर काफी अच्छे बॉलर है, कभी भी कमाल की बॉलिंग करके आपको दे सकते हैं। अगर मैं इनके जरूरी प्लेयर में सबसे पहले आपको कहूंगा कि फिलिप सॉल्ट और जोशुआ जोस बटलर दोनों को लेकर के चलना है, और यही दोनों प्लेयर में से कोई एक आपके लिए कैप के लिए भी नंबर वन चॉइस रहेगा। बॉलिंग ऑप्शन है जोशुआ लिटिल। ये तीनों प्लेयर्स को मैं आपको कहूंगा बिना कुछ भी सोचे लेकर के चलने का पूरा पूरा कोशिश करना है।
पी वॉल्टर भी आपको बल्लेबाजी में भी रन बना सकता है, बॉलिंग से भी ओवर कर रहा है, तो मन है आप इसको भी लेकर के चल सकते हो। इनके अगर शुरू के ओवर की बात करो, शुरू में जे तंग ने ओवर किया पहला ओवर, और उसके बाद आपने देखा पांचवा ओवर बॉलिंग कर रखा है जोशुआ लिटिल ने शुरू के ओवर में बॉलिंग किया, दूसरा ओवर किया हुआ है और सेवेंथ ओवर बॉलिंग कर रखा है पी वॉल्टर ने, बीच के ओवर्स में बॉलिंग कर रखा है यू मीर ने। यू मीर ने आपने देखा हुआ, आ, देखो शुरू के ओवर्स में आपको जे तंग और जोशुआ लिटिल नजर आएंगे। आखिरी के ओवर्स में, आखिरी के ओवर्स में आपने देखा टी हार्टली और यहाँ से जोशुआ लिटिल ने आखिरी के ओवर्स में बॉलिंग कर रखा है, क्योंकि वो मैच जो है ना वो बारिश की वजह से सिर्फ आठ ओवर का मैच हुआ, बारिश की वजह से सिर्फ 40 बॉल का मैच हुआ। तो यही रीजन है, मुझे ये लगता है ना, मुझको ये लगता है कि जे तंग और जोशुआ लिटिल ये दोनों आपको शुरू के ओवर्स में बॉलिंग करेंगे, ये दोनों जो शुरू के ओवर्स में बॉलिंग करेंगे। जोशुआ लिटिल और यू मीर ये दोनों आपको आखिरी के ओवर्स में बॉलिंग करेंगे। तो ये हार्डली एक स्पिनर बॉलर है, भले आखिरी वाले मैच में आठवां ओवर बॉलिंग किया, लेकिन बारिश की वजह से इसका वो ओवर आखिरी ओवर हो गया, लेकिन आखिरी के ओवर्स में यू मीर और जोशुआ लिटिल आपको नजर आने चाहिए, ये दोनों इनके मेन बॉलर्स में से एक नजर आएंगे। तो अगर मैं जरूरी प्लेयर की बात करूं, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं आपको जोशुआ लिटिल हो गया और उसके अलावा यहाँ से यू मीर हो गया, उसके अलावा अगर आपका माने जोस बटलर और फिलिप सॉल्ट, ये चारों प्लेयर आपके लिए एक जरूरी प्लेयर रहेंगे। अब आपको एक काम करना, आपको टी हार्टली और जे यंग, जे तंग, ये दोनों में से किसी एक बॉलर को लेकर के चलना, चाहे वो हार्टली को लेकर के चलो चाहे वो जे तंग को लेकर के चलो। यहाँ से बल्लेबाजी ऑप्शन में आपको कहूँ पी वॉल्टर हो गया और यहाँ से यहाँ से लॉरी इवांस हो गया, दोनों में से किसी एक को लेना। पी वॉल्टर आपके लिए काफी अच्छा प्लेयर रह सकता है क्योंकि बल्लेबाजी और बॉलिंग दोनों चीज में काफी अच्छा है, और ईवान एक ऐसा प्लेयर जो कि सिक्सर किंग प्लेयर है, चलेगा तो 40 रन करीब बनाएगा, नहीं चलेगा तो शुरू में ही अपना विकेट थ्रो करके चला जाएगा। मुझे नहीं लग रहा कि टर्नर की बल्लेबाजी आएगी, काफी नीचे आ रहा है। अगर आपको लग रहा है कि टर्नर और होल्डन में से किसी को लेना चाहिए आप ले सकते हो, लेकिन अभी मैं इनके बारे में नहीं सोच रहा हूं। मैं अपने फैंटेसी की टीम में कौन से ग्यारह प्लेयर्स को लूंगा, ड्रीम इलेवन की टीम कैसे बनाने वाला हूं, इसको आगे देखेंगे। उससे पहले आप में से जितने भी लोग अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं हुए हो तो ज्वाइन हो जाना, क्योंकि टॉस हो जाने का, लाइनअप आ जाने का, जो भी हमारी फाइनल टीम होगी वो मैं आखिरी के पांच मिनट में यहीं पे भेजने वाला हूँ। हमारे चैनल को आपको ज्वाइन होना जरूरी भी, आसान भी, एकदम फ्री भी रहने वाला है। आगे आने वाला कोई भी मैच, चाहे वो दस ओवर का या बीस ओवर का, जिसमें भी मैं अपने पैसे लगाऊंगा उसकी फाइनल टीम आपको यहीं पे भेज दूंगा। हमारे चैनल को आपको ज्वाइन होने के लिए करना कुछ भी नहीं है, वीडियो के टाइटल को आप जैसे ही क्लिक करोगे डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे। सबसे ऊपर मैंने आपके लिए लिंक पिन कर रखा है, ना मिले तो कमेंट सेक्शन में आपसे जाना, सबसे पहला आपको जो कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें भी आपको लिंक मिल जाएगा, तो फ्री में ज्वाइन कर लेना। आगे वाला कोई भी मैच मैं आपको यहीं पे कवर करके देने वाला हूँ। बहुत सारे फ्री गिव अवे, हजारों के लाखों के फ्री गिव अवे हमेशा यहाँ पे भेज देता हूँ। आप फ्री में भी काफी सारे पैसे अर्न कर सकते हो हमारे Telegram Channel को आप फ्री में ज्वाइन होकर के, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में आपको सबसे ऊपर पिन किया हुआ मिल जाएगा। सबसे पहले मैं यहाँ से जोस बटलर को लेकर के चलूंगा और बल्लेबाजी ऑप्शन है दी लॉरेंस हो गया, उसके अलावा कोई भी इतना अच्छा ऑप्शन है नहीं, तो मजबूरी में मैं एम होल्डन और एल इवांस को लेकर के चलने वाला हूं। अगर जॉक क्राउली खेल रहा हो या फिर कोई अच्छा प्लेयर खेल रहा हो आप ले सकते हो, लेकिन कोई खेल नहीं रहा है। यहाँ से जॉर्डन थॉम्पसन आपके लिए एक जरूरी प्लेयर रहेगा। उसके अलावा अगर आपको एक काम करके चलना है कि आपको यहाँ से एल डॉसन और यहाँ से पी वॉल्टर, ये दोनों में से कम से कम किसी एक को तो लेकर के चलना ही चलना है। अभी के लिए मैं पी वॉल्टर और दाल मिचेल को लेकर के चलने वाला हूँ। यहाँ से जोशुआ लिटिल हो गया, नाथन एलिस हो गया। अब इसके अलावा आपके लिए दो और अच्छे प्लेयर रहेंगे। आपको एक काम करके चलना है कि अगर आपको लग रहा है लंदन की टीम मैच विन करने वाली है तो वॉवेल को लेकर के चलना, आपको लग रहा है मैनचेस्टर की टीम मैच विन करने वाली तो यू मीर को आप लेकर के चल सकते हो। अभी के लिए मैं यहाँ से लेकर के चलने वाला हूँ जिसका नाम है यहाँ से दी वॉवेल को, क्योंकि स्पिनर के लिए कोई खास यहाँ पे मदद है नहीं। दी वॉवेल जो है शुरू कोर्स में बॉलिंग करेगा, हो सकता है कि मैनचेस्टर की टीम मैच शुरू ही में हार जाए या फिर शुरू में अगर अच्छा कर गए तो मुझे नहीं लग रहा कि आखिरी की ओर में कोई खास कोई भी फर्क पड़ने वाला है। यही रीजन है कि मैं यहाँ से दी यहाँ से दी वॉवेल को लेकर के चलने वाला हूँ। इसके अलावा यहाँ से आपके लिए देखो मैथ्यू वेद भी अच्छा है, एडम और रॉसिंगटन भी अच्छा है और फिलिप सॉल्ट भी काफी अच्छा है। तीनों अच्छे प्लेयर अभी के लिए मैं सोच ही रहा हूँ कि फिलिप सॉल्ट को तो कंफर्म है कि लेकर के चलना है। यहाँ से आप एक और काम कर सकते हो, अगर आप किसी ऐसे आपका खेल रहे हो जहाँ पे एक बल्लेबाज को भी लेकर के काम चले, वहां पे काम करूंगा लॉरेंस के अलावा दोनों में से किसी को भी लेकर के नहीं चलूंगा, यहाँ से रॉसिंगटन को लूंगा। उसके अलावा मैं यहाँ से बॉलिंग ऑप्शन है, अगर अगर आपका मन है आप जे तंग को ले सकते हो या फिर ऑलराउंडिंग ऑप्शन है, अगर आपका मन है आप एल डॉसन को भी लेकर के चल सकते हो। इस तरीके की टीम बना करके भी अपने पैसे लगा सकते हो। बाकी अगर आप तीन बल्लेबाजों वाले ऐप के ऊपर खेल रहे हो तो आपको कोई काम करना होगा, जैसे कि डॉसन को निकालना होगा। इसके अलावा आपको मन है तो दाल मिचल और पी वॉल्टर, ये दोनों में से भी किसी एक को निकाल सकते हो। ये दोनों में से भी कोई एक आपको फ्लॉप होते हुए नजर आ सकता है, जिसमें मैं कैप वीसी लेकर के चलने का सोच रहा हूं। अभी के लिए मैं कैप लेकर के चलने का सोच रहा हूं, जोस बटलर को वीसी लेकर के चलने का सोच रहा हूं। दो ही अच्छे ऑप्शन है, जोशुआ लिटिल और नाथन एलिस, ये दोनों में से कोई ना कोई एक ऐसा जरूर होगा जो कि अच्छा करके देगा। अभी के लिए मैं जॉर्डन थॉम्पसन को लेकर के चलने वाला हूँ। ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है, फाइनल टीम जो भी होगी वो मैं आखिरी के पांच मिनट में इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में सबसे पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, यूजफुल लगा, एक काम कर लेना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।